नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel paramedical update पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं स्वास्थ्य विभाग संविदा भर्ती के बारे में। फ्रेंड्स, ये वैकेंसीज आपकी रिलीज़ कर दी गई हैं और रिक्रूटमेंट इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज़ कर दिया है और अलग अलग पदों पर इसकी भर्ती ली जा रही है। फ्रेंड्स, देख पा रहे होंगे जैसे कि A N M A N M की पोस्ट लगभग लगभग आपकी इकतीस हैं, स्टाफ नर्स की आपकी दो, फार्मासिस्ट की छः, एल टी की पोस्ट चार, स्टाफ नर्स एस एन सी यू की नौ पोस्ट हैं। फ्रेंड्स, इसमें आप चाहें आप बॉयज़ हो गर्ल हो, दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, हम आपको उस नोटिस को लेके चलते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार वेट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन को प्रेस कर, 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 करके रखना है, क्योंकि आपको पूरे भारत में जितने भी स्वास्थ्य विभाग से रिलेटेड, चाहे संविदा बेस हो, कॉन्ट्रैक्ट बेस हो या परमानेंट हो, सारी भर्ती के बारे में आपको इस चैनल पर सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, चैनल पर जरूर बने रहें, आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। फ्रेंड्स, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, अब नोटिस पर लेके चलते हैं। ये ऑफिशियल नोटिस है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप पढ़ के आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देख पा रहे होंगे ये ऑफिशियल नोटिस है और ये ऑफिशियल नोटिस आप देख पा रहे होंगे सत्रह दस का इसमें नोटिस दे रखा है। तो आवेदन की अंतिम तिथि सत्रह अक्टूबर है, तो सत्रह अक्टूबर तक आप इस आवेदन को फिल कर दें। तो फ्रेंड्स, इसका जो फॉर्म फिल करना है वो ऑफलाइन मोड पर करना है, सारे डॉक्यूमेंट के साथ में आपको पते पर भेजना, किस पते पर भेजना है, कब तक भेजना है आपको पता ही, लास्ट डेट पता ही दिया है। और ये जो आपका निकला है देख देख पा रहे होंगे, कार्यालय जिला स्वास्थ्य समिति जामताड़ा, तो ये यहाँ से है। और विशेष इसमें चेक कर पाएंगे, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन अंतर्गत संविदा के आधार पर नियुक्ति का विज्ञापन, तो ये संविदा के बेस पर ही ये भर्ती होनी है। और इसमें डायरेक्टली मैं आपको वैकेंसीज पर लेके चलता हूँ, कहाँ कहाँ कितनी कितनी पोस्ट हैं ये आपको मैं देख बताता हूँ। ANM के लिए आपको ANM का डिप्लोमा चाहिए साइंस साइड से, जो कि इंटरमीडिएट होना चाहिए, और किसी भी से हो तब भी आपका चल जाएगा, साइंस के अलावा कोई भी हो तो टेन प्लस टू इंटरमीडिएट हो आपका अनिवार्य है। इसके अलावा अठारह माह का ANM प्रशिक्षण उत्तीर्ण एवं झारखंड नर्सिंग काउंसिलिंग से निलंबित होना अनिवार्य है। तो आपका जो वैकेंसी निकल रही है झारखंड से निकली है, तो देख पा रहे होंगे इसमें ये अभियान अभियान निदेशक राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, आप देख पा रहे होंगे रांची झारखंड, यानी झारखंड से निकली है। ANM का डिप्लोमा तब भी आप इस कर सकते हैं। ANM की जो पोस्ट होने वाली है वो इकतीस पोस्ट होने वाली है, जो सैलरी आपका रहेगा ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये रहने वाला है।
इसके अलावा स्टाफ नर्स की भी वैकेंसी रहने वाली है। इसमें आपका वही है, पैंतालीस परसेंट आपका उत्तीर्ण होना चाहिए टेन प्लस टू में। और स्टाफ नर्स के लिए तीन वर्ष का जी एन एम टीचर उत्तीर्ण होना चाहिए, वो आपका नर्सिंग काउंसिल है झारखंड से, वहाँ से होना चाहिए। इसकी जो सैलरी देख पा रहे होंगे सोलह हज़ार पाँच सौ चौंसठ रुपये है। इसके अलावा नेक्स्ट पोस्ट देख सकते हैं कोल्ड चेन हेल्डर की है, तो इसमें भी आप पोस्टों की संख्या देख लें, एक और चौदह हज़ार तेरह इसमें पर मंथ सैलरी रहने वाली है। ब्लॉक डाटा मैनेजर के लिए जो पोस्ट रहने वाली है वो तीन पोस्ट रहने वाली है, सैलरी पंद्रह सात सौ पचास रुपये होने वाली है। अगली पोस्ट के बारे में वो बात कर लें कि जितनी पोस्ट हैं आप इसे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो मैंने बताया कि अब देख पा रहे होंगे अगला जो पोस्ट है एस एन सी यू और आपका N B C U staff nurse S N C U के लिए आप देख पा रहे होंगे क्या क्या चाहिए। इंटरमीडिएट न्यूनतम 45 अंकों के साथ तीन वर्ष का जी एन एम प्रशिक्षण उत्तीर्ण झारखंड नर्सिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड होना चाहिए। देख पा रहे होंगे संख्या इसकी नौ संख्या है और इसका सैलरी पैकेज भी आपका इसमें संविदा के बेस पर सही है, यानी कि अच्छा है, सोलह हज़ार उनतीस सौ रुपये। इसके अलावा और भी पोस्ट देखने को आपको मिल जाएंगी। इसमें जितनी पोस्टें आपको देखने को मिल जाएंगी तो वो आप इसे देख लें। ये आपका क्वालिफिकेशन है और ये आपका पोस्ट दे दे रखी है और लास्ट में आपका जो सैलरी पैकेज है। और अगला एक मैं आपको और बता दूं जिसमें फार्मासिस्ट के लिए भी देख पा रहे होंगे, फार्मासिस्ट के लिए भी वैकेंसी है, छः वैकेंसीज हैं और ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये इसमें सैलरी पैकेज रहने वाले हैं। और ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट का भी आपका पोस्ट देखने को मिलेंगे जो कि दो पोस्ट हैं और पंद्रह हज़ार दो सौ इक्यासी रुपये। G N M district N C D के लिए भी इसमें देख सकते हैं दो पोस्ट हैं, अठारह हज़ार नौ सौ रुपये इस वक्त से ज़्यादा इसमें सैलरी है। इसके अलावा और इसके अलावा भी और हम चेक कर लें, जैसे कि क्लिनिक साइकोलॉजिस्ट भी चेक कर सकते हैं, इसकी एक पोस्ट है सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार सात सौ उनतीस सौ रुपये। इसके बाद में और पोस्टों पर हम बात कर लें जैसे कि D M C L T N T E P, तो ये वाली आप पोस्ट देखें तो इसमें आपका एक वैकेंसी बारह हज़ार छः सौ। और भी इसके अलावा एक पोस्ट देखें L T N V B D C P, ये आपका इसमें ये पोस्ट है, तो इसमें भी आपको एक पोस्ट देखने को मिलेगी। तो आप देख पा रहे होंगे मैंने ये पोस्ट के बारे में बता दिया। विभिन्न पदों पर आपका है जो न्यूनतम आपकी एज होनी चाहिए इक्कीस वर्ष होना चाहिए और अधिकतम जो समय सीमा है वो आप इसमें चेक कर सकते हैं। आर आपका जो कैटेगरी के हिसाब से आपका जैसे कि सामान्य वर्ग के लिए आपका जो अधिकतम है पैंतीस होना चाहिए, अन्य पिछड़ा ओबीसी के लिए सैंतीस वर्ष, अनुसूचित जाति और जनजाति महिला पुरुष के लिए महिला जितने भी हैं चालीस वर्ष। इसके अलावा महिला सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए भी आपका अड़तीस एज होनी चाहिए। और मैं इसके आधार पर भी इसे पूरा चेक करके पूरा क्लियर बता दूंगा आपको ये वैकेंसीज कैसे करनी है। ये आपका संविदा बेस होने वाला, संविदा के आधार पर कर्मचारी को कोई नियोजन नहीं होगा, बल्कि स्वीकृत ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैं दे दूंगा, तो कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। तो ये अगला हम जो पॉइंट आपको बताने वाले हैं, जो मेन पॉइंट है उस पर बात करेंगे, जो कि देख पा रहे होंगे आपको ये सारे डॉक्यूमेंट हैं। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को एक सेट बना के रखना है और आपको जो पोस्ट करना है, पोस्ट कहाँ पे करना है, अभ्यर्थी डाक से कर सकते हैं, स्पीड पोस्ट के माध्यम से, सिविल सर्जन, शहर सचिव, ये पूरा एड्रेस देखते हैं, जिला स्वास्थ्य समिति जामताड़ा। तो इस पर आवेदन पत्र क्या करेंगे, आपको पोस्ट के द्वारा, डाक के द्वारा, स्पीड पोस्ट के द्वारा आप भेज सकते हैं। और इसमें एप्लीकेशन की फ़ीस भी है, वो भी आप देख पा रहे होंगे, वो आपको मैं इस पर बात कर लूँ। एप्लीकेशन जो फीस रहने वाली है वो कैटेगरी वाइज रहने वाली है दो सौ रुपये और चार सौ रुपये, तो वो मैं आपको एक बार दिखा दूँ। तो आवेदन का शुल्क इक्कीस पॉइंट देखें, आवेदन का शुल्क जो आपका रहने वाला है वो सामान्य और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आपका चार सौ रुपये रहने वाला है और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए दो सौ रुपये का रहने वाला है। और आवेदन करने की जो लास्ट तिथि है जो मैं बता चुका हूँ, सत्रह अक्टूबर शाम पाँच बजे तक रहने वाला है। इससे पहले ही आपको पोस्ट के द्वारा भिजवाना पड़ेगा। ये इसका ये फॉर्म देख पा रहे होंगे, ये इसका मैं आपको फॉर्म भी दिखा रहा हूँ, ये इसका फॉर्म है। ये यहाँ पे पूरा इस प्रकार आपको परफॉर्म दे रखा है फॉर्म का, इस फॉर्म को इसमें फिल कर देना। तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया ये ऑफलाइन मोड पर भेजना है, कहाँ भेजना है ये भी बता दिया। डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है फ्रेंड, डिमांड ड्राफ्ट के भी मैं बता दूँ डिमांड ड्राफ्ट किस नाम से बनवाना है वो भी इसमें आप देख देख दिखा दें कि डिमांड ड्राफ्ट किस पे बनाना है, जो कि लास्ट पे आप देख पा रहे होंगे दो सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट सिविल सर्जन सह सचिव जिला स्वास्थ्य समिति जामताड़ा के नाम पर दिया होगा। तो इसमें आपको दो सौ रुपये का और चार सौ रुपये का इसमें आपको डिमांड ड्राफ्ट यानी कि डीडी बनवाना पड़ेगा। और इस नोटिस को आप ध्यानपूर्वक पढ़ लें, ये संविदा बेस vacancy है। अगर आपका ये G N M, A N M, L T, pharmacist, इसके अलावा और भी अन्य पद हैं, अगर आपका इसमें हो गया है, आगे का एक्सपीरियंस का वो मैंने आपको बता ही दिया है किसमें एक्सपीरियंस मांगा है या नहीं मांगा है, तो एक्सपीरियंस के लिए वो आप यहाँ से इसमें साइड से दे रखा है, वो इसमें आप चेक कर पाएंगे। जैसे कि एक कोई भी देख सकते हैं तो उसमें एक्सपीरियंस मांगा नहीं मांगा वो आपको इसमें दिया रखा है। तो ये सारा हो रहा है, जैसे कि इसमें लिख रहा है कार्यानुभव होना अनिवार्य, तो इसमें आपका तीन वर्ष के अलावा आपका इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा है। और भी कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आप नहीं समझ पा रहे तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और ये मौका है तो आप संविदा बेस के लिए इसमें इच्छुक हैं तो झारखंड के जितने भी स्टूडेंट हैं सभी इसको फॉर्म को फिल कर दें और चैनल पर बने रहें। ऐसे ही इंडिया में जितनी भी स्वास्थ्य विभाग से रिलेटेड, NHM से रिलेटेड या नर्सिंग से रिलेटेड, पैरामेडिकल पैरामेडिकल कोर्स से रिलेटेड जितनी भी वैकेंसीज निकलती हैं सारे की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। Thanks for watching and subscribe my channel.